हेलो फ्रेंट्स, विल्कम टो आवर चैनल, इस वीडियो में हम अपरेशन्स आन फ्रेक्शंज का पार्ट 3 रिखने वाले हैं तो दूस्तो यह फोर्ट लेसन है मैट इम्बोर्ट यानने महराश्च्रा बोर्ट का तो दोस्तो हमने अब तक part two cover कर लिये हैं वो आपने देख या ने होंगे तो आप देख सकते हो रिडिवी upload है रोस्तो आप देख सकते हैं अब दोस्तो आप तक हमने two parts क Pride दीए बढ़ा अपने वह नहीँ एंगे तो अप देख सकते हूँ तो यह Part 3 है आपने देखा होगा तो आपने आपने खोबी दे सकते हो तो दोस्तो हम आज दखने वले हैं Part 3 दो पार्ट से अलेट है अपनो रखे तो Part 3 बहुत तीजी रहे है तर दोस्तो पार्ट 3 में हम 2-3 तीजी रिखेंगे Showing fractions on number line, उसके बाद देखेंगे Multiplication of fractions ये multiply करना है ये हमेदा करना है जितना भी दोस्तो होगा न दोस्तो जादा से जादा दो दीन चीजे तो हमारी complete होई जाएंगे जितनी होंगी इतनी अच्छी है तो दोस्तो आपक वीडियो को अपने वीडियो का पेड तक देखने चैनल उसको अपने सब्स्राइब ने किया तो वो करेगा अगले पार्स और वीडियो को देखने के लिए आपलेब करते है आपलेज दोस्तो बेल आइकोन भी जड़र क्लिक किजेगा वीडियो को अपने सब्स्राइब करते है दोस्तो शुरवात में मैं पढ़ रहा हूँ पिर आपको बता हूँगा कि हमें क्या दिया हुआ है इन वीडियो कि दोस्तो कैसा पता है कि एक में हमें स्केल दी हुए है आपके पास भी स्केल होगी आप स्केल निकाल सकते हो तो स्केल से हमें क्यों करना है आपके पास सेम ऐसी स्केल होगी स्केल में क्या होते हैं सेंटीमिटर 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 एक दो तेंटीमिटर सेंटीमिटर सेंटीमिटर यह आपको पता होगा सेंटीमिटर सें मतलब जिसमें बड़े-बड़े लाइन से वह बड़ा और जो छोटी लाइन्स होती है वह हमें क्या करना होता है जो छोटी लाइन्स होती है वह दिनमेंडर में लिखने होती है अब जोस्तों हमें 1 2 3 4 4 नमबर पर है इसलिए 4 अपन 10 10 हर एक में 10 लिखा हुआ है अगर अलग हो सकता है अगर जोस्तों आपको 3 मिक्स नमबर में क्यों लिखा हुआ है क्योंकि उदर हमें 3 दिया हुआ है मतलब 0 पर 0 नहीं लिखते है अभी तो मतलब इसलिए बुद्र 0 नहीं नहीं है नुखा है नॉर्माल इसमें 0 को नहीं है तो दोस्तों 3 में क्या है मतलब हुआ तीसरे संख्या के 7 अपन 10 है सीधा 7 अपन 10 नहीं 3 है इसलिए 3 लिखना पड़ता है सेव तीन सेवन अपॉन टेन ऐसा लिखते हैं तो लिश्टो आपको ये ट्रिक हम आगे बहुत अच्छी रिकिसे हम ज्यादा एक्जम्पल से देखने वाले हैं अब हैं एक एक्जम्पल देखते हैं लेट उस शो दो फ्रेक्शन 2 अपॉन 3, 4 अपॉन 3, 7 अपॉन 3 अपॉन 3, on the number line, below every unit is divided into 3 equal parts मतलब वहने क्या होता है इसमें 3 equal parts हमें क्या है होर हमें 3 equal parts ने क्या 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 पता है क्या मतलब एक number मतलब ॥ो numbers के बीच में इधर क्या दिया या इंपर, व हैं नभर से ऐसा आज़ेवाइवक्ट है दोनों की बीच में 3 7 कंडा तर फे लो दो 10 2 तु और 20 सी ons smoke front अज़ी इ। और उस में 3 ही 10 1 & 2 तू के बीच में 4 & चाहर चाहर पात करें सब के भीचम्हें आगे भी हुआ सारे तो दोस्तों हमें क्या करना है टू अपॉन थ्री कर से आया तो दोस्तों वह तीन यह हर एक में तीन इसलिए डिनमेंटर तीम उसके बाद शेकर नमबर पर एक और दो जी रोली जो लाइन होती है उसे हमें घ्रह इतने दरना था उसके आगे साम स्टाट करना था एक दो पर है इसलिए दो उसके बाद ये 4 नमबर पर एक दो तीन चाहा उसके बाद एक दो तीन चाहर पाट छे आर रहे साथ उसके बाद आठ नौ 2 उसके बाद तो ने कुछ दिया ले तो अ थे लोग उनक्स याह नितुरों आँज line must by divided मंजे इदर मतलब इदर वही दिया दिनम इडर लिखना आता है असा इदर दिया वा इफ वी शो फ्रक्षिन 3 upon A, 9 upon 20, 10, 19 upon 40 on the number line how big should the unit B सम्झा? तो प्रक्षिन 11 what fraction do the C point A and B short on the number line below अब हमें क्या करना है A or B इन दोनों के बीच में A or B में क्या आएगा या हमें देखना है इदर box A or B नाम के इन दोनों में हमें कौन सा नमबर आएगा या देखना है शुरूवत में इदर हर एक के बीच में 6 है कैसे एक 0 को तक रहा है तो spir में 6 छी हे अधर दिया हुआ है मतलब हर एकमें 6 है पीर usa एक बार दोनों में 6 है तो रूस्तो करता है तो हम देखते है इदर क्या आएगा 6 के पहले 5 आता है इतने इसी भी कर सकते है अग उसके बाद ट्वल के 5 से पहले तो फिर हमें दीनोमेडर पाच रहेगा तो पक्का उसके बाद उपर क्या होगा उपर दोस्तों बाच के दो से पहले या फिर सेकंड थर्ड नमबर पर है यह 13 है तो दोस्तों फिर अब हम देखेंगे सेकंड में अब शुरू इसमें शुरुवत में बी यह तो बी में क्या दिया है यह तो फोल डाइगा क्योंकि जीरो की रही दिना गराहिक नहीं देरेंगे उसके बद एक दो और तीन है तीन उपर होगा नाव कर दिनो मिनटार का होगा यह हम देखेंगे हर एक के बीच में कितने जीरो के लिए ने गरें एक दो तीन चार, पाँच, छे, साथ हर एक के भीज में साथ साथ है तो साथ साथ में क्या करण यह 3 अपन 7 रहेगा और यह कितना रहेगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस 10 अपन 7 समझा अब यह हमने तो complete कर दिया है show the following fractions on the number line हमें क्या करना पता है क्या, मतलब यह हम इधर नहीं कर सकते तो आपको क्या करना है आपको समझ परी एक number line मतलब रुको आपको number line है तीन, दो कुश्चन से तीन, तीन हमें क्या करना है एक number line लेनी है उन पर हमें करने और दोस्तों आपको हमें कैसी number line बढ़ने है कि हर दो के बीच में हर दो के बीच में दो number के बीच में पाच-पाच संख्या रहेंगे बीच में चाहिए और जीरो अलग रहेगा तो दोस्तों हमें कितने तक लेना है फोर्थ लाइन टक लेना है टू त्री अपउन फाइफ लिए त्री तक या फिर फोर तक भी लाइन एक की तभी चलता है पिर आपको क्या करना है शुरुआत वाले पाच में नंबर तीन पर एक लेना है उसके बाद नंबर छे पर एक लेना है चलता है दोस्तों उसके बढ़ हमें दूसे लाइन दूसरी लाइन रेख नीए तो दूसरी लाइन के बाद जो 1 2 3 आ हैंगे न उदर हमें 3 लिग देना है तो फिर सेकड गौवे लेक सेकड औरिक लाइन भाननी है तो 3 अपॉन फॉर याने 4-4 वाले 4-4 इससे हमें ड़ायना है है तीन पर कमें फाध करने चरी आétaली के इबार मतलब सिसक्व फेंगों एक के बाद मतलब जिरो और एक यासा होतात少 यहाँ जोड़ा-धा तो उसके के बाद हम क्या करेंगे सेख हमने करेंगे करेंगे अ करुएंगे अब तक हम क्या करेंगे क्या करेंगे uh हमोडे। आत Fig which does just try this También multiply करने के लिए हमें क्या करना है show how the multiplication 3 upon 5 into 1 upon 2 in run with the help of the regular slip draw a vertical line to divide a rectangular slip into 5 equal parts हमें क्या करना है मतलब यह जब नीचे पास दिये ना इसका डिनमेंट है फिर हमें क्या करना है इसलिए पास हमें क्या करना है यह पास हमें ड्रॉ कर लेना है तो उसके बद करना है shade the part that shows the fraction 3 मतलब हमें क्या करना है उन्हें से 3 है ना उन्हें क्या करना है रंगित पार्ट में हमें शो करना है चलता है अब फिर क्या करना है we had to show 1 upon 2 and of 3 upon 5 3 upon 5 so draw a horizontical line to divide the strip into two parts to equal part फिर हमें क्या करना है 1 upon 2 भी हमें इसमें से show करना है दो जस्तो shed 1 मसक मतलब 1 upon 2 मतलब आज आज पार्ट रहेगा नहां में अलग रंक से बनना है shed on of the two horizontal part is the different way what we divided the strip into two equal parts we also divided in the three upon five part into two equal parts to take on the arm of this part consider the part shared twist we have ten equal boxes of this three boxes have been shared tweets this box i boxes i i the part shared tweet can be read the fraction 3 upon 10 कैसे तो दोस्तों इसका हमने इदर सुरूशात में होरिजेंटिकल गया इसका नॉर्मली क्या होता है पता है क्या मतलब इसका सारे कमेन शुरूशात में पढ़ लिया अब उसका में क्या होता है वो बताता हो अंसर तो दोस्तों निकल तो हमें क्या करना है मतलब इदर जो उन जोनों की दीनोशाद में हैं बताओं कि जो रसे में कि यह और नीचे देया हुआ लगता है बड़ा दोस्तों निकल से कि नहीं में कि नहीं है कि इसमें जरूरी के नहीं होता है कि sampai आंसर आएगा वो हमें आंसर होगा तो दोस्तों नतले 20 का मतलब होता है उपर वाल नमबर्स की और निचे वाल नमबर्स की इन दोनों की मल्टिप्रिकेशन करने होती है एक दूसरे की मतलब तेड़ी नहीं करने होती है मतलब उपर और उपर वाली एक और निचे और निचे इनकी आलगरत करने होती है Now I know When मतलब कीतिन सिंपल नार्मली जास्याम करते वैसे करना है बट्ट दो नंबर्स होते We multiply in two fractions The product of the numerator Which is written in the numerator And the denominator In this denominator मतलब करना है Denominator, denominator In दोनो denominators की multiply And the numerator and numerator की multiplication Now we have another example Now we have written example We have directly question We have a question We have to make a question We have to make a question In math and words We have to make a return So we have to make a question So we have to make a question So we have to make a question 42 acres of farm land If she plant weight On 2 upon 7 of the land On how many acres How she plant How she plant Planting weight That means What we have to make a question Weight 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 Fo On की जगा तरस तो उन्मे उन्हें क्या किया तूब ऐसे बने ना उसने वेट लगाएं तो वी तो उन्में कितना भाग प्लैंट मतलब बेट कितने चगा पर उन्होंने प्लैंट किया है कितने एकर मतलब हाँ मैने एकर्स हाँ मेने एकर्स अने कितने एकर में मतलब कितने कर लगे उने वेट के वेट में वेट याने के हूँ के खेत के लिए उन्होंने कितने कर खुद का मतलब खुद के कर में वो लख रखे तो वो उसका अंसर निकालना है वी मुस्ट फाइन आउट 2 बाइ 7 ऑफ 42 इसका मतलब क्या था है 42 42 इंटू मतलब मल्टिप्लाइ बाइ 7 अब ऑफ 42 के निचे कोची भी साय नहीं है वो होल नंबर है तो फिर वोल नंबर हों का गारण हमें क्या करना पड़ेगा 42 के निचे हमें एक एक लिग देना पड़ता है कुछ भी नहीं सा एक लिग देना पड़ता है तो रोस्त फिर हम क्या करेंगे 42 अपन 1 और 2 अपन 7 हमें मल्टिप्लिकेशन का यह से करने पाता है तो फिर नूमेरेटर नूमेरेटर की मल्टिप्लिकेशन और दिनामिनेटर की तो 42 अपन 2 तो फोल से करने है तो यहां में मल्टिप्लाइब सेवन तो हमें यह करना है कि इसकी जगा फिर नहीं क्या करना है पता है क्या अब फोर्टीट होता है ना आपको डायर्टली आपको फोर्टीटू अपन टू करना बहुत इसी होता है बता जीने भी मतलब वो नहीं जमाव उन्होंने क्या करना है मतलब उनके पार्ट करने सेवन और फिर क्या करना है दोने भी तरी करना है जाए डायर्ट करना तो कहा था फोर्टीटू इन्टू मतलब मल्टीप्ला बैट्टू इस उकल टू एटीफोर और सेवन का भाग गी दिया तो आता है अंसर ट्वेल ऐसे भी निकाल सकते और दूसरी ड्रेखे अगर आपको जीने लिए दियारेक्टली मुल्टीप्ला रहता है इतने बड़ी शंक्या कर तो उन्हेंने क्या करना है सेवन को फोर्टीटू से डिवाइड करना है और सेवन उसके छोटे-छोटे मतलब सेवन को सेगनने के बाट फोर्टीट उलता है यह दोनों संक्या भी अप लीग सकते हो चलता है 7ंज़् 7 अफिर 7 आपको 7 7एप सकते हो 7 747 क्योंकि इस 6 और 2 बच गये तो 6 multiply by 2 is equal to 12, ऐसे भी निकाल सकते हो, फिर आजसरा का सुलो चिना भाई, आज प्लांट वेट on the 12 acres of land, सम्झा दोस्तो, प्रैक्टिस सेट 12, multiply, हमें इनकी multiply करने, 7 वान जा, से उपर नुमे, नुमेरेट, और पहले ही में बता दे रहू, हरे कुश्यन को, ने नुमेरेटर, नुमेरेटर के multiplication, और डिनामेरेटर, डिनामेरेटर के multiplication, 7 वानजे 7, 7, 5 फोर्जा 20, मतलब 7 अपॉन 20, राइट, सेकंड कुश्यन, 6 अपॉन 7, multiply by 2 अपॉन 5, 6 और 2 के multiply by 2, 7 और 5 के multiply by 25, मतलब 12 अपॉन 35, उसके बाद 3 कुश्यन, 5 अपॉन 9, 4 अपॉन 9, फ 4 multiply by 4 is equal to, 5 multiply by 4 is equal to 20, 9 multiply by 9 is equal to 81, उसके बाद 4 अपॉन 11, multiply by 2 upon 7, 4 multiply by 2 is equal to 8, 11 upon 7 is equal to 77, याने 8 upon 77, तो उसके बाद 5 है, 1 upon 5 multiply by 7 upon 2, 1 7 जा 7, 5 2 जा 10, 7 upon 10 याने राता है, उसके बाद V I याने 6, 9 multiply by 7, 9 multiply by 7 is equal to 63, तो दो उसके बाद 7 multiply by 8 is equal to 56, 5 multiply by 6 is equal to 30, 6 multiply by 5 is equal to 30, आमे क्या लिपने इस question का answer, मतलिए 30 upon 30 is equal to 1, आनसर आता है, अब V I I याने 8, उसके बाद आता है, V 6 और 3, 6 multiply by 3 is equal to 18, 17 तो जा 32, याने 18 upon 32, इसका हम 3 से हम क्या है, तो 34, बर दोस्तों हम next question लेकते है, अशो करो प्लैंट, बाद बाद बनानास on 2 upon 7, आपने जो ट्रीज मैं लगाये है, बनाना की ट्रीज मनाना की ट्रीज में लगाया है, बनाना जां हम खाता है ना, तो दोस्तों उन्होंने 2 upon 7 लगाया तो दोस्तों उसका कितना एरिया मतलब कितने एकर्स उन्होंने उसमें लगाया है तो 20 फिर हमें क्या करना है पिछली दरेकेश से दुको 21 मुल्टिप्लाइबाइब 2 upon 7 अब अब 22 फिर के निचे कुछ भी ने इसलिए 1 तो 22 तूजा 22 जा 42 upon 7 is equal to 6 6 एकर्स उन्होंने अपने 6 एकर्स एकर्स समझा दोस्तों तो दोस्तों उन्होंने केसे ट्रिक चेकिए आपने स्क्रिंशोट निकाल लीजिए तो दोस्तों उसके बाद हम देखते हैं नेक्स कोशन आप स्क्रिंशोट निकल सकते हों तो दोस्तों हम हम दिलेट कर रहें अपने स्क्रिंशाट नहीं निकाल हो तब पीजी जाकर स्टाप करकर निकाल सकते हों उसके बाद का कुशन ने, of the total number of shoulders in our army 4 upon 9 are posted on the north border and one-third of the hytheim on the north-eastern border. If the number of soldiers in the north is 5,440,000, how many are posted on the north-east? अन्होंने कितने भेजे ना नौर्ट इस्ट में तो दस्तों इसका क्या दिखाया इदा? मतलब जो नौर्थन बोर्डर है ना उधर कितने उधर शोर्ड़ में मतलब टोटल मिलकल 5,44,000 लोग थे तो क्या किया पता है क्या? Of the total numbers of the shoulders in our army, 4 upon 9 are posted. मतलब क्या किया? टोटल मेंसे उन्होंने क्या किया? 4 upon 9 में क्या किया? आर पोस्त पोस्त अन्द नौर्थन बोर्डर है और एंद त्री आन्थर्ड अफ देम नौर्थ इस्टर्ड तो क्या किया? उन्होंने 4 by 9 बेचा नौर्थन नौर्थ बोर्ड में तो और वन थर्ड क्या किया? वन थर्ड उन्होंने नौर्थ इस्टर्ड में भेजा If the number of soldiers in the North, how many are posted in North East? मतलब उन्होंने क्या किया है? कि उपर का तो हमें कुछा बात जानगी में कि द्रूद नौर्थ इस्ट नौर्थ इस्टर्ड। मतलब आफ इस्टर्ड में किपने ट्रह सलता है 1-3, उपर का तो नौर्थ इस्टर्ड क構 कि ने ही स्फ 100 उपर का ऐसे दिया है बच्चों को मतलब गड़ बड़ाने के लिए मतलब समझे ना जाए ऐसी बाते के लिए बट दुस्ता हमें बात को द्हांट से समझ लेना है वन थर्ड याने वन अपॉन त्री ये बट उपर का जाना है बट वो भी हमार थोड़ सा काम काई वे टा जाने वन थर्ड गाए निकालना तो हमें क्या करना है इस कुश्चन का अंचलर अब को मैंने आपको समझा दिया है कि उन्होंने क्या किया है तो इसका मतलब होता है फोर बяд यह नो ने नॉर्थन बोर्डर में भीजे और वफ सर्थार तो अब नॉर्थर ढतेर तो गर्टर से तो अब नउर्थ्र इस्ट में कितने भीजें मतलब वहाथ सकते सब्सक्राइब Kenneth a team बेख सकते हैं चारिशD immense this tamoisa मैंने तो इतने आपके clue दी दिया तो आप तो आपकरी सकते होंगा अब दस्तर let's learn हम देखेंगे क्योंकि आपको भी खुद को मतलब खुद से कुछ अगवंबर होना चीए तो दस्तर the reciprocals of multiplicative inverses look at the multiplications 5 upon 6 multiplied by 6 upon 5 मतलब 30 upon 30 is equal to what? मैं बताया था ना अंसर उसका तो दस्तर मतलब नीचे उपर ऐसी अगर संग्या हो तो आंसर मतलब एक ही आता है वह नहीं आता है यह आपको समाजना थे है what is the मतलब what is the because do you see in the all of them a fraction is multiplied by another fractions numerator and denominator of the first fraction their product is one each of the मतलब आगर कुरसी भी उपर निचे उपर निचे उपर निचे आशा हो और उसका अंसर वन आता हो तो उसे क्या क्या बूलाते है reciprocal of multiplicative inverses asa कोईते है अब दो आता है अब दो आता है the multiplication inverses multiplicative inverses reciprocal of 5 upon 6 is 6 upon 5 the multiplicative inverse of 4 this or 4 upon 1 is 1 upon 4 now I know when the product of the two numbers is 1 each of the numbers is multiplicative inverses of or reciprocal of the unwhether think about you it what is the reciprocal वाउड जीरो reciprocal ये कोश्चिन आप को मैंने परने चीए तो दस्तो let's learn division of fractions हमने क्या देखा इसमें उपर में कोई receiver कोल मतलब अगर उपर निचे नोमेटर डिनोमेटर multiplication में अलाव मतलब उनकी संख्या बदान के लिए तो answer के भी भी वह नहीं आता है तो दोस्तों हमें let division हमें देखनी है of fractions की कैसे करते हैं पता है को पता है क्या तो दोस्तों उनकी एकना example से मतलब क्या करते है पता है क्या पता है क्या अपको बताए देता है अपको डिरेटली अपको वही याज रखना है यह सुत्र या फिर अपका यह रहेगा क्या बताए शुत्र या फिर उनकी बढ शुत्र हमें रहेगा इसका उसका trick मतलब सुत्र तो इसका trick है कैसे trick है अगर आप किसी भी संके को हम multiply कर रहे है अगर इदर एग्जम्पल में दिया हुआ है 6 divided by 3 upon 2 फिर क्या करना होता है 6 के निचा में 1 लेना है क्योंकि उदर कुछ भी नहीं होने के कारण तो अब अब क्या करना है divided by 3 upon 2 है ना मतलब जो right side का है ना उस रंखे का हमें कभी भी change करना होता है कितना भी हो हमें क्या करना है सिर्स मतलब हमें मतलब इदर महीं आएसे questions है ता हमें left वाला हमें change करना है आएसे questions है तो तो फिर answer एगा 3 by 2 का 3 फिर क्या होगा 6 upon मतलब फिल मन इसे क्या पता है माराथी में पता है क्या आपको बागाकार बस्तर बुणाकार बस्तर ऐसा कहता है ना बेरीज बस्तर तो इसे जहीं हम कर रहे हैं तो यह व्यस्तर करना है तो दोस्तों क्या करना है और निचेका करना होता है और फिर मलटिप्ला करना होता है ऐसे चीज करने परती है और फर्सकंट कहते हैं तब this記nd रेले और प्रेदर फ्रक्शन की बाद करते हैं जिनका अल्रेडी निमेडर डिमेडर दिया ऐसे फ्रक्शनद की तो फिर क्या करते हैं तभी मतलब इदर फ्रैक्शन्स नार्माली इदर दोने तरफे मतलब इदर लेफ्टी सैड कारे करना है दोस्तों तो आपको ये बात आपको यादा रखनी ज़रूरी हो रहेगी कि लेफ्ट सैड का अभी भी चेंज किया जाता है मतलब अगर आपको आपको समच गया होगा कि कैसा करना होता है आपको मतलब लेफ्ट सैड का जो मतल राइट सैड का जो होता है ना वो राइट सैड का कभी भी आपको चेंड करना होता है उनके नियूमेरेडर डिनमेटर की साइड फिर क्या होता है जो अभी रिशीपो को होत उसे हमें multiply करना होता है दूसरे फ्रेक्षन से, दूसरे फ्रेक्षन को हमें नहीं करना होता है, मतलब left side वाले को, हमारे left side का ये दिवाद ध्यार लखना, अब हमें this ये पोकल साफ़ दर following हमें, हमें number उल्टा करना है, 7 की 7, सिर्फ 7 है, 7 की नीचे कुजी भी ने, इसलिए उ होता है, फिर वो चेंज करना होता है, दोनों का वो उत्लिए, 1 उपर 7 जी, 1 numerator, 7 denominator, फिर 1 अपन 7 आता है, अब ये मिने, अब ने एक स्कोष्चा है, वला 11 अपन 3, 11 अपन 3 का उल्टा आता है, 3 अपन 11, 5 अपन 13, 5 अपन 13 का उल्टा आता है, 13 अपन 5, उसके बाट्टू 2 की निचते हम लगा देंगे डेलेक्टी वण, 1 अपन 2 हो जाएगा, 2 अपन 1 अपन नाता है, उसका उल्टा, 1 अपन 2, 6 अपन 7, उसका उल्टा 7 अपन 6, कैरी आओ, मतले हमें क्या करना है, हमें सारे को डिविजन आता है, हमें को सब को, सब को डिविजन मतलें करना है, दूसर दोस्तों तो हमार क्या करना है हमें एक ट्रिक पता है मतलब राइट साड के जो इस नमबर रता है उनकी साइन बदल देने होती है फोर अपन वर वन अपन फूर का है तो फोर अपन वन हो जाएगा अब फिर मल्टिप्लाइ कर देना होता है तो अपन टू मल्टिप्लाइ बाइफ फोर इधर और या फिर हम यह भी कर सकते है जोस्तों अगर हम परदा परिक्षा या फिर कॉंपूटिटिटीव एग्जाम एंचीक्यु वाले एग्जाम से जादा जरुदें एंचीक्यु आने मल्टिपल चॉइस ऑप्शन्स मतलब हमें चार ऑप्शन्स कितने भी ऑप्शन्स वाली प्रेवाता है तो उदर में राइट नहीं करना होता है तो उदर हमें सुत्रनुसार लिखना होता है तो यह के एंचीक्यु विखना में हम आता है यह किल आधा है व्यक्यांथर किल नहीं करता है घरन मल्टिलेग्यैशन कर सकते बट हे तो यह में ट्रिख सढ़ा हिक्र में ऑफ्ट म्रूदेग्यु आप थिया टरह टो पॉर्ट आपन पदेगा किलने टो सो उसल हमें ट्रीक स करना पड़ेगा तो 4 upon 1 हो जाएगा 1 upon 4 का तो 2 multiply by 4 is equal to 8 8 आगाया उपर और निचे का आओगा 3 वैसे का वैसे ही 1 निचे आने पर 3 वैसे का वैसे 8 upon 3 तो उसके बाद 5 upon 9 divided by 3 upon 2 5 upon 2 की multiplication is equal to उपर आएगा 10 9 upon 3 9 multiplied by 3 is equal to 27 फिर का आगा 10 upon 27 उसके बाद 3 upon 7 divided by 5 upon 11 फिर का आगा 3 और 11 की multiply उपर आएगा 33 उसके बाद 7 और 5 की multiplication is equal to 35 33 upon 35 उसके बाद 11 upon 12 4 upon 7 12 और 4 की पहले 11 और 7 की multiplication is equal to और उपर आएगा 77 अपको सुत्रवन उसर करना है simple trick करें उसा नहीं अगर आप computer exam अजे तो जल्दी से हमें करना होता है फिर वैसा ही करना है 12 upon 4 हमें 12 multiply by 4 करना है हमें तो वह कैसा आता है उसका अंसरत है 48 फिर हमने सारे करेंटों complete कर दिये अब और एक देख लेता है अब दोस्तों ज्यादा कुछ बाकी नहीं है देख लेता है लास्ट है कितना बाकी है कि उस चैप्टर तो खतम आ रहा है लगा मुझे अभी एक दो परेजनेंस बर्चे हैं बड़ा कुछ इस खतम है हो रहा है टीक है तो फिर चार सो लास्ट कोशन है 400 स्टुडेंट्स एक पार्टिसिपेटिंग स्वच्च भारत मतलब इसका मीनिंग होता है कि क्या है कि सुच्च भारत कॉंपी गन्याने एक आशी घुशना या फिर एक हे चल लिए बात चल लिए स्वच्च भ मतलब गुरूप याने मतलब लोगों को सब गुरूप याने वर्टसफ गुरूप वैसे गुरूप नहीं तो हमें मतलब लोगों को समाव और उन्होंने ऐसे हाथ में बोर्ड लेकर हो जाते है ना आप उच्छता हमें कर दिया और मतलब उसमें क्या करना आता है सारी या फ पर्शो में students ने उस में participant वो बने They clean 42 upon 75 part of the town Seva Graham what part Seva Graham What part of Seva Graham Seeva Graham part of the town Seva Graham उस टाउन का याने शहर का नम था सेवागरम. वाट पार्ट अफ सेवागरम दिड इच टुटें टुटेंट इन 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 इस वाप्र वावास एक्वैली शेरे बाय ओल. हामें का करना हैं कि डिविडर मतलब उन्दोनों का डिवाइड करना है उन्दोनों को. 42 upon 75 divided by 420 मतलब 420 अब दोस्तों यह जाना 420 की नीचे कुछ भी हमें नहीं है तो इसलिए हमें उदर 1 लिख देना है 42 upon 75 इदर में लिखता हूँ इदर में लिखता है 42 upon 75 इदर में लादी जी रहेगा इसलिए दिवादेड बादी जी रहेगा अब दोस्तों फिर क्या करना है हमें संक्या की अदला बदल कर देनी है तो दोस्तों फिर क्या आएगा अब क्या करेंगे एपर क्या होता है जो डिवाइड़ का साइन है वो खट जाता है हम क्या करेंगा डिवाइड़ का सैन जाएगा और आएगा मल्तिप्लिकिशन मुल्टिप्लिकेशन वाला साइन अब क्या करेंगे 420 और 420 यह दोनों एक दूसरे के टेबल में आते हैं वो भी इसलिए हम काटागाटी करेंगे एक और यह आएक टेन दस्वे नंबर पर आता है 420 फोटीटो के टेबल में तो वन आण टेन आ गया हमां काटागाटी नहीं किये नहीं करनी है मिट में बता रहो तो दोस्तों अब अब फिर क्या करेंगे वन आण टेन आगा 75 मल्डिपलेबस 10 is equal to 720 एए 1 upon इसका अच्छा रहा ता है 1 upon 750 मतलाब हो तोटल मिलकर आणसर आना है क्या है हमारा से मैं आणसर बता रहूं आपको सुत्र नुशार करना है बड़ मैं आणसर डाइरेटली बता रहूं सुत्र नुशार मतलब कैसे मतलत है क्या काटा काटी करना तो बहुत जर तो दोस्तों 1 अपन 750 यह आ गया हमारा अंसर पता चल गया आपको अब रामा नूजन मैजिक स्क्वेर यह मैजिक स्क्वेर है अब दोस्तों यह इसमें क्या करना है हमें अब फिर यह नीचे वाली आएगी नीचे वाली लाइन फिर यह इसमें 22 17 89 11 एलेवन एक लाइन जारे थे 22 88 एलेट 10 और 19 1988 सब्सक्राइब करना है तो दोस्तों हमें यह क्या करना है हमें गूगल पर भी हमें सब्सक्राइब करना है कि रामनुजन इंडियन मैथेमेटिक शन होते हैं उन्हें गणी तो बहुत अच्छा था उनका तो शुरी निवासा रामनुजन आपको यह नाम आपको सर्च करना है उनके बारेग में जो जैनकर यह वो आपको ज्यादा से ज्यादा हसिल करनी है तो दोस्तों यह आपको जल्ली से आपको कर सकते हो अब मोबाइल पर प्यूसी पर लैपटाप पर अब टैप पर ऐसे किशी वीजी स्पर कर सकते हो अब आज हमने पूरा आपरेशन्स और फ्रेक्शन्स टैपिक कवर कर दिया है अब हम मिलेंगे निक्स्ट वीडियो में निक्स्ट पार्ट के साथ तो तब तक के वीजे बबाई तो आपने आज रहे का प्रेशन्स और दोस्तों चैनल को अपने सबस्राइबने किया हो तो सब्सराइब किजिए और बेल ऐकन टैप को खिलिक किजिए अपने दूस्तों के साथ शेयर किजिए और चैनल जिससे क्या होगा उन्हें भी मदद मिलेगी सब्सर रेम साती है यह मुझे पटा है दूस्तो इसलिए आपको क्या करना है रेतहिए पर्सणर आपक करने पर सब्सक्राइच अपर संब्सक्राइब यह में नोटिफिकेशन साती है तो दोस्तों जबी फूर काला रणग का हो जाएंगा न वो मतलब बेल आइकन तो फिर अपका बेल आइकन क्लीक हो जाएगा जब तक वह वाइट रंग करेगा तो फिर कुछ उपयोग नहीं अगर वाइट रंग या फिर वाइट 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 पर इसी तेड़ी रे ऐसी कौंची भी चीज़ा है न तो लोस्टो फिर हो नहीं होता है जब भी वह जब तक वह काला नहीं होत सब्सक्राइब करना और कमेंट और लाइक जा जाना जिससे मुझे बहुत आप वीडियो दने के प्रेड़ना आती है तो दोस्तों वीडियो को एडिक दहने के लिए धन्यवाद ऐसे वीडियो आप देखते रही होगा अब तो जितने वीडियो से अपने नहीं देखे हो तो में जाकर आप देख सकते हो तो मिलते हम देख स्टूडियो में तो तक के लिए बाबाए